हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है Health care hub चैनल पर। आज हम वीडियो पर ये बात करते हैं कि अगर मिट्टी के बर्तन में पका खाना खाते हैं तो इससे कौन से स्वास्थ्य लाभ होते हैं। लेकिन इससे पहले एक बार आपको याद दिलाऊं, अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। साथ ही जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए हम बात करते हैं कि मिट्टी के बर्तन में पका खाना खाने से कौन-कौन से चमत्कारी स्वास्थ्य लाभ हो सकते हैं। मिट्टी के बर्तन कभी अपने कई गुणों के लिए पारंपरिक भारतीय खाना पकाने के लिए इस्तेमाल किए जाते थे, लेकिन आज लगभग हर घर में इन बर्तनों को फैंसी और महंगे खाना पकाने के बर्तनों से बदल दिया गया है। लेकिन आपको अपने नियमित खाना पकाने के बर्तनों को छोड़कर मिट्टी के बर्तनों में खाना बनाकर ज़रूर देखना चाहिए। यह खाने में स्वाद जोड़ता है। मिट्टी की क्षारीय प्रकृति के कारण मिट्टी के बर्तनों में पका हुआ भोजन बहुत अलग स्वाद देता है। मिट्टी के बर्तन में पकाने के लिए सबसे अच्छे व्यंजन हैं करी, स्टॉज, सॉस, सूप और मीट ब्रेज। मिट्टी का बर्तन खाने का पोषण बनाए रखता है। मिट्टी के बर्तन स्वाद को बढ़ाते हैं और साथ ही खाने में आयरन, फास्फोरस, कैल्शियम, मैग्नीशियम जैसे खनिज पदार्थों को बनाए रखते हैं। इसके साथ ही यह भोजन में पीएच स्तर को नियंत्रित रखता है। मिट्टी के बर्तन की क्षारीय प्रकृति भोजन में एसिड के साथ परस्पर क्रिया करती है और इसके पीएच संतुलन को बनाए रखती है। वे भोजन में एक अच्छी सुगंध जोड़ते हैं और इसे स्वस्थ भी बनाते हैं और यह दिल की सेहत के लिए बहुत ही बेहतर होता है। मिट्टी के बर्तन में खाना पकाने का सबसे अच्छा हिस्सा तेल का कम उपयोग है। मिट्टी के बर्तन में खाना पकाने की प्रक्रिया अन्य बर्तनों की तुलना में धीमी होती है। यह गुण भोजन में मौजूद प्राकृतिक नमी और प्राकृतिक तेलों को बनाए रखने में मदद करता है। इस प्रकार यह आपके दिल के लिए बेहतर बनाता है। और हमारे देश में मिट्टी के बर्तन सस्ती कीमतों पर आसानी से उपलब्ध हैं, इसलिए ये पॉकेट फ्रेंडली भी है। मिट्टी के बर्तन में बने खाने में आयरन, सल्फर, कैल्शियम और मैग्नीशियम जैसे पोषक तत्व प्रचुर मात्रा में मौजूद होते हैं। इन पोषक तत्वों का सेवन शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। चूँकि मिट्टी के बर्तनों में खाना आराम से पकता है, इसलिए इसमें तेल का इस्तेमाल भी कम किया जाता है और धीमी आंच में पकने की वजह से मिट्टी के बर्तनों में बनाए गए भोजन में मौजूद प्राकृतिक तेल नष्ट नहीं होते हैं। इसके अलावा मिट्टी के बर्तन पर्यावरण के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं, इसलिए इसमें भोजन पकाने के बहुत फ़ायदे होते हैं।
और साथ ही डायबिटीज़ की समस्या से जूझ रहे व्यक्तियों के लिए मिट्टी के बर्तन में बना भोजन अधिक फ़ायदेमंद होता है। क्योंकि मिट्टी के बर्तन में भोजन पकाने की प्रक्रिया धीमी होती है और सही तरीके से इसमें भोजन को पकाया जाता है, इसलिए इसमें पके भोजन का सेवन करने से इंसुलिन का उत्पादन संतुलित रहता है और डायबिटीज़ के रोगियों के लिए इंसुलिन का उत्पादन संतुलित होना बेहद ज़रूरी होता है। और विशेषज्ञों के अनुसार मिट्टी के बर्तन में बने भोजन का सेवन करने से डायबिटीज़ के रोगियों के शरीर की इम्यूनिटी बेहतर होती है। साथ ही मिट्टी के बर्तन में पका हुआ खाना सेवन करने से एसिडिटी की समस्या का भी खतरा कम होता है। इसलिए आज के दौर में एक बार फिर से इसका चलन बढ़ा है। ग्रामीण क्षेत्रों में अभी भी कुछ चीज़ों को पकाने के लिए मिट्टी के बर्तनों का इस्तेमाल किया जाता है।